आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं doctor Arvind Lakesar, neurologist, Narayana hospital, Jaipur. आज हम स्ट्रोक के बारे में बात करेंगे। स्ट्रोक बेसिकली दो टाइप का होता है। इसमें या तो दिमाग की खून की नस ब्लॉक हो जाती है या फट जाती है। जब ऐसा होता है तो उसके तुरंत बाद एक सर्टेन एरिया में रक्त प्रवाह बाधित हो जाता है। उसकी वजह से वहाँ की कोशिकाएं मृत होने लगती है और शरीर में कुछ लक्षण आने लगते हैं, जैसे कि चेहरे का तिरछापन, जबान में तुतलाहट, एक हाथ पैर में कमजोरी का आना। कुछ लोगों में अनयूजुअल Symptoms भी आते हैं, जैसे कि डबल दिखाई देना, एक आंख से कम दिखाई देना, बैलेंस बनाने में दिक्कत होना और कुछ लोग बेहोश भी हो जाते हैं। अगर आसपास कोई मरीज में इस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं तो हमें तुरंत उसको नियर बाई इमरजेंसी या स्ट्रोक यूनिट में शिफ्ट कराना होता है, क्योंकि रिसर्च ये कहती है कि अगर तीन से साढ़े चार घंटे के अंदर पेशेंट को Treatment नहीं मिला और ब्लॉक को नहीं खोला गया तो वो एरिया ब्रेन का परमानेंटली डैमेज हो सकता है। इस पीरियड को हम गोल्डन टाइम या window period बोलते हैं। तो इसके अंदर दो तरह से Treatment किया जाता है। एक थ्रोम्बोलिसिस, जिसमें खून पतला करने का इंजेक्शन देते हैं, लेकिन कुछ क्लोट लेंथ में बड़े होते हैं या फिर लार्ज वेसल में होते हैं, उनके लिए हम दूसरा मेथड भी यूज़ करते हैं जिसे हम थ्रोम्बेक्टमी बोलते हैं। इसमें जांघ के रास्ते से गाइड वायर की सहायता से सक्शन के माध्यम से क्लोट को हटाया जाता है। ऐसा देखा गया है जिन मरीजों में ये प्रोसीजर किए जाते हैं उनमें बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। तो टेक होम मैसेज आप सभी के लिए यही है कि अगर स्ट्रोक का पेशेंट आप अपने आसपास इन लक्षणों के साथ कभी भी देखें तो उसको तुरंत नियर बाई स्ट्रोक यूनिट में आप शिफ्ट करवाएं ताकि उसे थ्रोम्बोलिसिस और थ्रोम्बेक्टमी का लाभ मिल सके। Thank you for watching.